Good morning everyone, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपने अपने घरों में खुश होंगे। आज की वीडियो में बात करने वाली हूँ लंचबॉक्स की प्लानिंग की, कि हम कैसे कम टाइम में अपने बच्चों के लंचबॉक्स को तैयार कर सकते हैं। अगर आपको ऐसी वीडियोस पसंद हैं या आपको जानना है कि आप भी कैसे कम टाइम में अपने बच्चों के लंचबॉक्स तैयार करें तो वीडियो को ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लंचबॉक्स बनाने से पहले शुरुआत होती है प्लानिंग से कि इस वीक हम अपने बच्चों को लंचबॉक्स में क्या देंगे। और अगर हम कुछ चीज़ें बनाकर पहले ही फ्रीज़ करके रख लें तो इससे हमारा काफ़ी टाइम सेव हो जाता है। इसके अलावा हम कुछ चीज़ें अगर रात में ही प्रिपेयर करके रख लें तो सुबह में हमारे बच्चों का लंचबॉक्स बहुत ही कम टाइम में बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ मैंने सबसे पहले अपना मिल्क बास्केट से जो सामान मैंने ऑर्डर किया था रात में वो आया था, तो उसे मैं लेकर आई हूँ। यहाँ मैंने मंगाया था बटर, फ्रूट बन, बनाना और क्रोसान। इंग्लिश ओवन का है ये क्रोसान, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। मैंने इसे कई बार ऑर्डर किया है, मेरे बच्चों को भी पसंद आ रहा है ये। इसे हम न्यूटेला या टी के साथ खा सकते हैं। तो यहाँ chicken wrap बनाने के लिए चिकन को मैंने रात में ही बॉईल करके रख लिया था। यहाँ मैंने बोनलेस चिकन लिया था और उसमें मैंने पेरी पेरी मसाला, नमक और हल्दी डालकर इसे मैंने बॉईल कर लिया था। चिकन को बॉईल होने के बाद मैंने इसे थोड़ा सा श्रेड कर लिया था, इसके थोड़े छोटे छोटे पीसेस कर लिए थे। ये चिकन मैंने रात में ही रेडी करके रख लिया था। ऐसा करने से हमारे टाइम की काफ़ी बचत होती है और हम लंचबॉक्स भी बहुत जल्दी बनाकर रेडी कर लेते हैं। आजकल की बिज़ी लाइफ में ये थोड़ा डिफ़िकल्ट हो गया है सभी के लिए, housewife के लिए भी और वर्किंग मदर्स के लिए भी थोड़ा सा चैलेंजिंग भी हो जाता है। ऐसे में हम सभी यही चाहेंगे कि कम से कम टाइम में हम अपने बच्चों का लंचबॉक्स रेडी कर पाएँ। एक अच्छा healthy और Tasty Lunch box बनाने के लिए हमेशा हमें एक रात पहले ही लंचबॉक्स की प्लानिंग बना लेनी चाहिए। अगर हम लंचबॉक्स की प्लानिंग रात में ही करके रख लेते हैं या रात में ही हम सोच के रख लेते हैं तो इससे हमारे टाइम की सेविंग भी होती है और हमें एक healthy ऑप्शन लेने की भी हेल्प मिलती है। अगर हमारे पास पहले से ही एक ऑप्शन है तो हम सुबह जल्दी से उठकर जल्दी से अपना लंचबॉक्स बनाना स्टार्ट कर सकते हैं। और अगर हमें पता ही नहीं है कि हमें क्या बनाना है तो आधा टाइम तो हमारा सोचने में ही ख़राब हो जाता है। इसीलिए लंचबॉक्स की प्लानिंग हमें पहले ही करके रख लेनी चाहिए, जो कि बहुत ज़रूरी होता है। बच्चों को लंचबॉक्स बनाकर देना ये मम्मियों की ही ज़िम्मेदारी होती है। और अगर हम अच्छे मन से बच्चों को लंचबॉक्स बनाकर देते हैं तो लंचबॉक्स टेस्टी ही बनता है।
तो यहाँ मैं wrap को ग्रिल भी कर रही हूँ। ऐसा करने से ये देखने में भी अच्छा लगता है और wrap जो है वो अच्छे से फिक्स भी हो जाता है। दो wrap ग्रिल हो गए हैं और तीसरा भी मैं ग्रिल कर लूँगी। इसके साथ ही मैं बच्चों को दे रही हूँ samosa और ये samosa है पिज़्ज़ा samosa. इसे मैंने बनाकर पहले ही फ्रीज़ करके रख लिया था। इस तरह से हमारे पास पहले से ही चीज़ें रेडी रहती हैं तो हमें बनाने में बहुत कम टाइम लगता है और जल्दी से जल्दी हमारा lunchbox रेडी भी हो जाता है। तो बस यहाँ मैंने इसे फ्रीज़र से निकाल लिए थे और अब मैं इन्हें फ्राई कर रही हूँ। रोज़ सुबह ज़्यादातर सभी मम्मियों के दिमाग में एक ही चिंता लगी रहती है कि बच्चों के lunchbox में आज क्या दें। और जो लेडीज़ वर्किंग हैं वो तो और भी ज़्यादा चिंता में होती हैं क्योंकि उन्हें बच्चों के lunchbox के साथ साथ अपना और हस्बैंड का lunchbox भी रेडी करना होता है। तो कुल मिलाकर हम लेडीज़ की कश्मकश सुबह उठकर ही चालू हो जाती है। तो ऐसे में हमें अपना टाइम बचाने के लिए बच्चों के lunchbox बनाने की प्लानिंग रात में ही कर लेनी चाहिए और कुछ चीज़ें हमें बनाकर फ्रीज़ करके रख लेनी चाहिए। जिस तरह मैंने ये पिज़्ज़ा samosa बनाकर फ्रीज़ करके रखा है, उसी तरह हम चिकन nuggets बनाकर भी रख सकते हैं या हम वेजिटेबल nuggets बनाकर रख सकते हैं। इसके साथ ही हम बर्गर के लिए पैटीज़ बनाकर फ्रीज़ करके रख सकते हैं। ऐसा करने से एक तो हमारे पास ऑप्शन रहता है और दूसरा हम बच्चों का जो lunchbox है वो फटाफट से तैयार भी कर लेते हैं। बच्चों के lunchbox को हमें अच्छे से वॉश करके रखना चाहिए और lunchbox पैक करने से पहले हमें बच्चों के lunchbox को एक ड्राई कपड़े से अच्छे से क्लीन कर लेना चाहिए। ये हाइजीन के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। बच्चों को अच्छा खाना देना और साफ़ lunchbox में पैक करके देना ये भी बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ मैंने तीनों के lunchbox को अच्छे से क्लीन कर दिया है, अंदर से भी क्लीन कर लिया है और ऊपर से भी क्लीन कर लिया है। जब हम बच्चों के lunchbox को वॉश करते हैं तो उस पर पानी के थोड़े से निशान रह जाते हैं जो देखने में बिल्कुल अच्छे नहीं लगते हैं। तो इसलिए lunchbox पैक करने से पहले हमें lunchbox को अच्छे से क्लीन कर लेना चाहिए। तो अब यहाँ मैं chicken wrap को पेपर में फोल्ड करके रख रही हूँ। वैसे तो आजकल के बच्चों को खाना खिलाना ही एक चैलेंज होता है, ख़ास तौर से healthy food तो बिल्कुल भी खाना पसंद नहीं करते हैं बच्चे। ऐसे में हमें ही दिमाग लगाकर ऐसा lunchbox बनाना पड़ता है जो कुछ healthy हो और उनकी पसंद का भी हो, जिसे बच्चे खुश होकर खाएं और अपना lunchbox फिनिश करके भी आएं। बच्चों के lunchbox में टेस्ट और हेल्थ दोनों ही ज़रूरी है, तभी बच्चों को अपना लंच खाने में मज़ा आएगा। बच्चों के टिफ़िन में एक हिस्सा मेन खाने का और दूसरे हिस्से में फ्रूट्स भी होने चाहिए और एक हिस्सा मीठे का भी रखने की कोशिश हमें करनी चाहिए। मैं lunchbox में यही कोशिश करती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा ड्राई चीज़ें ही रखूँ जो खाने में इजी हों, जिन्हें बच्चे आसानी से खा सकें।
और खाने की जो क्वांटिटी है वो हम बच्चे के हिसाब से ही रखें, जितना बच्चा खाता है उसी हिसाब से रखें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि अगर हम ज़्यादा रख देंगे तो वो भी बच जाएगा और ख़राब हो जाएगा। और अगर हम कम रखते हैं तो बच्चे का पेट ही नहीं भरेगा, तो फिर वो भी अच्छा नहीं है। lunchbox में फ्रूट्स भी वही रखने चाहिए जो ले जाने में इजी हों और जो बच्चे आसानी से खा सकें। जैसे कि हम फ्रूट में रख सकते हैं ग्रेप्स, अनार, एप्पल्स, स्ट्रॉबेरी, ऑरेंज। बनाना और गुआवा तो मेरे बच्चे lunchbox में रखने के लिए मना ही करते हैं, क्योंकि बनाना जो है वो थोड़ा सा मैसी हो जाता है और गुआवा अगर हम lunchbox में रखते हैं तो थोड़ी सी उसमें स्मेल आने लगती है। तो फ्रूट्स हमें वही रखने चाहिए जो बच्चों को पसंद हो और जो आसानी से खाए भी जा सकें। तो यहाँ मेरे तीनों बच्चों के lunchbox रेडी हो गए हैं। हम ज़्यादातर वही चीज़ lunchbox में रखना चाहते हैं जो बनाने में इजी हो और जल्दी बनकर रेडी भी हो जाए। जिस चीज़ को बनाने में टाइम लगता है तो उसे मैं रात में रेडी करके रख लेती हूँ। जैसे कि chicken wrap बनाने के लिए मैंने चिकन को रात में ही बॉईल करके रख लिया था और जो समोसे मैंने रखे हैं उसे भी मैंने बनाकर पहले ही फ्रीज़ करके रख लिए थे। ऐसा करने से हमारी चीज़ें बहुत आसान हो जाती हैं और lunchbox भी बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाता है, क्योंकि सुबह में बस lunchbox बनाने का ही एक काम नहीं होता है, सुबह के टाइम और भी बहुत सारे काम होते हैं, जैसे कि बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट बनाना, अपने लिए ब्रेकफास्ट बनाना, और अगर किसी दिन बच्चों की यूनिफॉर्म आयरन नहीं हुई है तो उसे भी आयरन करके देना। इसी तरह के सुबह में बहुत सारे काम होते हैं और जल्दबाजी भी बहुत होती है। तो बस कुछ समझदारी के साथ हम कुछ कामों को पहले से ही तैयार करके रखें तो हमारे सारे काम आसानी से निपट जाएंगे। बच्चों के स्कूल जाने के बाद यहाँ मैंने भी अपना ब्रेकफास्ट रेडी कर लिया था। तो यहाँ मैंने बथुए की रोटी और लौकी की सब्ज़ी बनाई है, साथ में ले रही हूँ चाय। तो यहाँ मेरा ब्रेकफास्ट एकदम रेडी हो गया है। तो चलिए बस आज की वीडियो में इतना ही। I hope कि आपको आज की मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को SCRIBE भी कर लें। मिलती हूँ मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Bye bye.